To my channel. मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर डबल कलर का डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। इस डिज़ाइन को हम अपने किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बच्चों की, बच्चों के लिए ये ज़्यादा सही रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। ये डिज़ाइन हमने सीधी तरफ़ से ही डालना है और इसको जब हम डालेंगे तो चार से गुणा होने वाले फंदों लेने हैं, चार चार के जोड़। ये देखिए एक, चार फंदे चार फंदे चार फंदे, चार चार और एक फंदा हमने लास्ट में एक्स्ट्रा रखना है जब भी हम ये डिज़ाइन डालेंगे। और सीधी तरफ़ से शुरू होगा। बॉर्डर बनाने के बाद हमने सबसे पहले एक सिंपल रो इसी कलर से बनानी है, जो हमारा बेस कलर बॉर्डर वाला जो कलर है इसी कलर से बनानी है। सीधी तरफ़ से सीधी सिलाई और उल्टी तरफ़ से सभी फंदे उल्टे उल्टे। तो मैं ये बना लेती हूँ दो सिलाइयाँ सिंपल तरीके से। सीधी सिलाई बनाने के बाद उल्टी तरफ़ से सभी फंदों को ऐसे उल्टे उल्टा बनाना है। जितने भी हमारे फंदे हैं, मैंने यहाँ पे चौबीस फंदे डाले हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा। ये देखिए फ्रेंड्स, एक सीधी और एक को उल्टी सिलाई मैंने बना ली। अब हमने यहाँ पे दूसरा कलर ज्वाइन करना है। ये पहला फंदा हम ऐसे ही बनाएँगे। अब आगे देखिए, यहाँ पे मैं पर्पल कलर लगा रही हूँ। तीन फंदे सीधे बुनने हैं हमने इस तरह से, ऐसे तीन फंदे पर्पल बनाए, एक फंदा स्लिप करना है। तीन फंदे सीधे बनाएँगे इस तरह से, दो तीन, एक फंदा स्लिप किया। तीन फंदे बुनने हैं, तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे। इसी तरह से हमने ये रो अपनी बनानी है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट वाला फंदा है, इसको हमने पर्पल ही बना लेना है। अब देखिए ये हमने बना लिया। अब हम क्या करेंगे, ये पहला फंदा तो यहाँ पे हमने ऐसे ही रहने देना है, बिना बुने उतार लेना है, एच का है। अब ये तीन फंदों को देखिए एक साथ, पहले इस तरह से एक बार बुना, फिर इस, इसमें जाली डालेंगे और एक बार इसको फिर से बुनेंगे। और जो स्लिप किया हुआ था फंदा उसको उल्टा बनाना है। और ये जो तीन फंदे हैं इनको इकट्ठा बुन लेंगे इस तरह से। फिर एक बार इसमें ऐसे जाली डाली, मतलब तीन फंदों के हमने तीन फंदे बना लेने हैं। और ये स्लिप किया हुआ फंदा उल्टा बनाया और ये तीन फंदों के फिर से वैसे ही एक बार धागा घुमाएँगे सिलाई पे, तीन फंदों के तीन बना लेंगे, ये एक फंदा उल्टा बना, फिर से ये तीनों फंदों को इस तरह से देखिए धागा घुमाएँगे और तीनों के तीन फंदे बना लेंगे, एक फंदा उल्टा और ये तीन फंदों को एक साथ। इसी तरह से हमने ये सेकंड रो अपनी बनानी है। सभी फंदों को स्लिप किए हुए फंदे को उल्टा बनाएँगे और तीन फंदों को एक साथ बुन के तीन फंदे बनाने हैं उल्टी तरफ से। ये दो ही सिलाइयाँ हैं फ्रेंड्स डिजाइन की, दो तो हमने ऐसे सीधी उल्टी ये गैप के लिए रख देनी है। इस तरह से देखिए ये हो गया। और अब हमने फिर से अपना बेस कलर लगाना है और एक सिलाई सीधी और एक उल्टी इस तरह से डालनी है। इस तरह से सभी फंदों को सीधा सीधा बुन लेना है। ये देखिए ऐसे, और उल्टी तरफ से हमने पूरी उल्टी सिलाई बनानी है। सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है इसी कलर से। तो मैं आपको थोड़ा आगे से करके फिर बताती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बन के आएगा। उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये पैटर्न बन के आएगा। अब मैं थोड़ा सा बढ़ा लेती हूँ। अब हमने फिर से वही अपना दूसरा कलर लगा के जैसे हमने पहले बनाया वैसे ही बनाना है। तो थोड़ा सा बना के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स इन दो सिलाइयों को बना के हमारा पैटर्न इस तरह से बन के आता है। बहुत ही सुंदर है। देखिए ये सीधी तरफ से है और उल्टी तरफ से ऐसे है। तो फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर है और बहुत ही आसान है, बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए दो सिलाइयाँ ये है जो हमने दूसरा कलर लगाया है, बाकी उन्हीं को काउंट करके मैंने बताया दो सिलाइयों का डिज़ाइन, क्योंकि ये सीधी उल्टी वाली जो है वो ये हमने गैप के लिए रखी है, बाकी ये दो सिलाइयों में ही है डिज़ाइन। तो देखिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।